जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न क्या रहा आपका, देखिए आठ सौ छियालीस रुपये को ऐसे दो भागों में विभक्त कीजिए कि प्रथम भाग का पांचवा भाग तथा द्वितीय भाग का आठवां भाग तीन और चार के अनुपात में हो। चलिए अब देखते हैं इस प्रश्न को। सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा आप, पहला और यहाँ लिख दीजिए दूसरा, ठीक है। प्रथम भाग का पांचवा भाग, तो प्रथम का पांचवा, ठीक है, पांच से भाग दे दे रहे हैं, और दूसरा का द्वितीय भाग का आठवां भाग, आठवां भाग बराबर तीन अनुपात चार हो, तो इसको हम तीन बटा चार लिख सकते हैं, ठीक है। इतना दूर तक समझ में आ गया। अब बोल रहा है तीन और चार के अनुपात में हो। अब देखिए ध्यान दीजिएगा आप लोग दोस्तों, क्या है कि पहला मतलब पाँच नहीं हो गया, अब यहाँ अनुपात का चिन्ह है तो ये तिरछा गुना होता है, ठीक है, ये तिरछा गुना होता है। अब पहला और बटा में कर दीजिए दूसरा, तो पहला बराबर आपका हो गया आठ और दूसरा बराबर क्या हो गया, तो देखिए तिरछा गुना हुआ है तो ये पाँच हो गया। और ये बोल रहा है तीन और चार के, तीन और चार के अनुपात में हो। यहाँ तो समझ में आ गई, ये पहला बराबर आठ हो गया, दूसरा बराबर पाँच हो गया। अब इसको ये बराबर है बीच में, तो इसको तीर चिन्ह का गुना, चिन्ह ये सॉरी ये तिरछा गुना हो जाएगा, ठीक है। अब तिरछा गुना हो जाएगा तो क्या होगा, चार अट्ठे बत्तीस और ये हो जाएगा पाँच दिया पंद्रह, ठीक है। अब बोल रहा है आपको आठ सौ छियालीस को ऐसे दो भागों में बांटिए। अब इसको क्या कीजिए, हम यही मान लेते हैं एक्स और एक्स, ठीक है। तो बत्तीस और पंद्रह को जोड़ेंगे तो सैतालीस एक्स, ठीक है, और उसके बराबर आठ सौ छियालीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गई होगी। अब सैतालीस से अगर हम काटते हैं आठ सौ छियालीस को, तो ये आपका अठारह बार में कट जाएगा दोस्तों, आप लोग काट के देख लीजिएगा, ठीक है। तो x बराबर अठारह आ गया। अब हमारा बोल रहा है कि आठ सौ छियालीस के से दो विभक्त भागों में विभक्त कीजिएगा, प्रथम भाग का पांचवा भाग तथा द्वितीय भाग का आठवां भाग तीन बटा चार के अनुपात में हो। अब हमको इस अनुपात में निकाल देना है बत्तीस एक्स और पंद्रह एक्स, ठीक है। तो अब बत्तीस एक्स और पंद्रह एक्स यहाँ लिखे, तो बत्तीस और एक्स का मान कितना आया? तो 18 आया है। यहाँ 18 से इसको गुना कर दीजिए और ये 15 और x का मान 18 है तो 18 से गुना कर दीजिए। अगर 32 को 18 से गुना करते हैं तो 576 आएगा और 15 को 18 से गुना करते हैं तो आएगा 270। ठीक है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो गया? तो 576 और 270। चलिए सही आंसर इसका ए नंबर हो गया दोस्तों। मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गया। बस यहीं आप फंसिएगा दोस्तों, ठीक है, बस इसी को आपको केयर करना है कि पहला का पांचवा और दूसरा का आठवां, ठीक है, यहाँ जो बोला बस यहीं पर है, तिरछा गुना करना है और कहीं आप लोग को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अब इस प्रश्न को गौर से आप देखिएगा दोस्तों, आधा छोड़ के भागिएगा कोई फायदा नहीं होगी। एक सौ छह रुपये को ए बी सी में इस प्रकार विभक्त किया गया, ए को बी से चौदह रुपये अधिक मिले तथा बी को सी से सोलह रुपये अधिक मिले, तो इनके भागों का अनुपात क्रमशः क्या होगा? चलिए दोस्तों आप लोग वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए, देखिए आपसे कितना देर में बनता है, ठीक है। और अगर आपसे आसानी से बन जाता है और तुरंत बन जाता है कम टाइम में तो बहुत अच्छी बात है। जो तेज स्टूडेंट है उनसे तो बन जाएगा, लेकिन जो नए छात्र हैं उसको थोड़ा सा दिक्कत होगी। चलिए कोई बात नहीं, लेकिन हम हैं आपके साथ। तो देखिए ध्यान दीजिएगा आप, ए बी सी आप यहाँ लिख दीजिए, ए बी और सी, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, ए को बी से चौदह रुपये अधिक मिले, ए को बी से चौदह रुपये अधिक मिले और बी को सी से सोलह रुपये अधिक मिले, बी को सी से, तो सी को हम एक्स मानते हैं, ठीक है। यहाँ पकड़िए आप बात को, बी को सी से सोलह रुपये अधिक मिले तो बी को सी से, तो सी को एक्स मिलाती एक्स प्लस सोलह हो जाएगा ना। चलिए यहाँ समझ में आ गया आप लोगों को। अब बोल रहा है ए को बी से चौदह रुपये अधिक मिले, ए को बी से चौदह रुपये अधिक मिले, तो बी से चौदह रुपये अधिक मिला तो चौदह और ये सोलह दोनों जुड़ जाएगा, ठीक है। मैं लिख नहीं रहा हूं दोस्तों, आप लोग ध्यान दीजिएगा, मेरे बात को सुनिएगा। ए को बी से चौदह रुपये अधिक मिले तो बी है एक्स प्लस सोलह, तो चौदह और जोड़ देंगे इसमें तो ये हो जाएगा तीस हो जाएगा, चौदह और सोलह तीस हो जाता है, ठीक है। अब ये आपका सही आ गया, ठीक है। इतना दूर तक आप लोग को समझ में आ गया। देखिए अब क्या बोल रहा है कि एक सौ छह रुपया में बांटना है, एबीसी को एक सौ छह रुपया में बांटना है, तो आप x x x three x plus तीस और सोलह कितना हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा, ठीक है। छियालीस बराबर एक सौ छः, इतना आप लोग को समझ में आ गया। अब क्या कीजिए, थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर एक सौ छः और ये इधर चला जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ प्लस में है तो इधर आके माइनस में हो जाएगा, तो आप यहाँ छियालीस लिखिए, ठीक है। थ्री एक्स थ्री एक्स बराबर एक सौ छः में छियालीस घटा दीजिए, कितना आ जाएगा? जीरो, और दस में चार गया तो कितना बच गया? छः बच गया, है ना दोस्तों। तो हमारा साठ बच गया। अब बोल रहा है इसको काट दीजिए, x बराबर तीन से काट दीजिए इसको, तो ये बीस बार में कट जाएगा, तो x बराबर बीस आ गया। अब तो यहाँ तक तो आप लोग को समझ में आ गई। अब इस पर बैठा देना x प्लस तीस, x प्लस सोलह और ये x, ठीक है। अब इसी पर देखिए जगह नहीं है, हम इसी यहीं आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों। तो a ये हमारा हो जाएगा x प्लस तीस, तो x की जगह बीस और प्लस तीस, ये हो जाएगा पचास, और b हमारा हो जाएगा x प्लस सोलह है, तो ये x की जगह बीस और प्लस सोलह, ये हमारा हो जाएगा छत्तीस, ओ सॉरी बीस है दोस्तों, बीस और सोलह, हाँ छत्तीस, और ये हो गया x, तो ये तो बीस ही रह जाएगा। अब पचास और छत्तीस और बीस इस तरह तो ऑप्शन में भी नहीं है, तो इसको आप काट दीजिए, दो से काट दीजिए, ये दस बार में हो जाएगा, ये अठारह आ जाएगा और ये पच्चीस आ जाएगा। तो पच्चीस, देखिए ये ध्यान दीजिएगा थोड़ा दोस्तों, थोड़ा सा कंजस्टेड हो जा रहा है, दस अनुपात अठारह अनुपात पच्चीस, या इधर से बोले पच्चीस अनुपात अठारह अनुपात दस, तो पच्चीस अनुपात अठारह अनुपात दस, यही आपका आंसर आ गया। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गई होगी। थोड़ा सा यहाँ मतलब थोड़ा ज़्यादा दिक्कत हो गया, चलिए, लेकिन x बराबर जब आ गया, ये आ गया, तो आप इस पर लिख करके, इस पर लिख करके आप जोड़ लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ नहीं समझ में आ रहा होगा कि थोड़ा सा इधर भी लिखा हुआ है, इधर भी लिखा हुआ है, चलिए बस इसी पर आप जोड़ लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। जहाँ एक्स एक्स है वहाँ बीस बीस लिख करके जोड़ दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों कल तक चल सकता है ये, ठीक है, अनुपात समानुपात, लेकिन अगर आप लोग बोलिएगा तो इसको छोड़ करके मैं दूसरा चैप्टर शुरू करूंगा, आप लोग कमेंट कीजिएगा। साझा या औसत दोनों में जो आप लोग को लगे कि नहीं हमको ये ज़रूरी है, इसमें जानकारी कमी है, तो उस चैप्टर को मैं शुरू करूंगा, आप लोग जैसा बोलिएगा दोस्तों, ठीक है। मैं कम्युनिटी में भी डाल दूंगा, आप लोग उस पर वोट कर दीजिएगा। चलिए अब तीसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। तीसरा प्रश्न आपका कह रहा है, दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है, इन संख्याओं के लघुत्तम संख्याओं, यह थोड़ा सा मिस्टेक हो गया दोस्तों, संख्याओं, ठीक है, के लघुत्तम समापवर्तक तथा महत्तम समापवर्तक का गुणनफल दस हजार आठ सौ है, तो इन संख्याओं का योग कितना है। अब आप यहाँ लिख दिया है महत्तम समापवर्तक और यहाँ लिख दिया लघुत्तम समापवर्तक। अब इसको देख के डर मत जाइएगा, ठीक है, लघुत्तम महत्तम मत निकालने लगिएगा। चलिए आप पूरा वीडियो देखिए, आपको कहीं दिक्कत नहीं होने देंगे हम। चलिए अब क्या करना है, सिंपल सा है दोस्तों, ये दो संख्याएं जो है सो तीन और चार के अनुपात है, तो इसको मान लीजिए थ्री एक्स और इसको मान लीजिए चार एक्स, इतना ही तो है। इन संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक गुणनफल, यहाँ ध्यान दीजिएगा, गुणनफल दस हजार आठ सौ है, ठीक है। अब इसका क्या कीजिए, थ्री एक्स गुने चार एक्स बराबर दस हजार आठ सौ, ठीक है। अब चार तिया बारह एक्स स्क्वायर हो जाएगा, गुना में होता है तो ये स्क्वायर हो जाता है दस हजार आठ सौ, ठीक है। आठ हजार यहाँ लिख दिए हैं, एक मिनट थोड़ा सा मिटाते हैं इसको, ठीक है। इतना दूर तक आप लोग को समझ में आ गई। अब क्या कीजिए, इस बारह से इसको काट दीजिए, ठीक है। तो बर नवा इठोतल से नौ सौ आ गया, ये कट गया, लेकिन यहाँ एक्स स्क्वायर बच गया। अब एक्स है इधर, हम इतना लंबा कर रहे हैं आप लोगों को समझने के लिए, नहीं तो हम यहीं पर रूट चढ़ा देते दोस्तों। इस स्क्वायर को अगर इधर ले जाएंगे तो रूट हो जाएगा, ठीक है, बराबर के बाद जाता है तो रूट बन जाता है। तो एक्स बराबर हमारा कितना आ जाएगा, तो कितना आएगा दोस्तों बताइए आप लोग। तो इसका आ जाएगा आपका तीस आ जाएगा, ठीक है। अब बोल रहा है इन, तो इन संख्याओं का योग कितना है, योग, ठीक है। अब इन संख्याओं का योग कितना है सब पूछ रहा है, तो three x plus four x, मैं धीरे धीरे समझा रहा हूँ दोस्तों ताकि आप लोग को समझ में आए। अब थ्री और एक्स का मान तीस है प्लस फोर गुने तीस कर दीजिए। अब इसको तीस तिया नब्बे प्लस तीस चौके बीस से एक सौ बीस। अब कितना आ गया, एक सौ बीस और नब्बे दो सौ दस आ गया। तो यही आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। दो सौ दस देखिए बी नंबर में है। कुछ नहीं दोस्तों, ये महत्तम समापवर्तक लघुत्तम समापवर्तक के चक्कर में मत पड़ जाइएगा, नहीं तो फिर आप लोग का जो है ना बहुत टाइम खत्म हो जाएगा और आपका बनेगा नहीं क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इतना दूर तो आप लोग को समझ में आ गई दोस्तों। अब चौथे प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए चौथा प्रश्न क्या कर रहा है दोस्तों, एक मिनट।
आप लोग वीडियो पर बने रहिए दोस्तों। आप लोग जो है सो देखते हैं, आधा देखते हैं और भाग जाते हैं, सोचते हैं कि हम तो पूरा जान रहे हैं, लेकिन जब एग्जाम में आएगा और दिक्कत होगी तो सोचेगा पूरा हम तो देखे नहीं, बहुत दिक्कत हो गई। देखिए चौथे प्रश्न को दोस्तों, ए तथा बी की आय का अनुपात पाँच और तीन है तथा इनके खर्च का अनुपात नौ और पाँच है। यदि इनकी बचत क्रमशः छब्बीस सौ तथा अठारह सौ रुपये है तो इनकी आय कितनी है। चलिए, मैं पहले जो बताया था उसमें एक ही अंक था, एक ही बार घटाया जा रहा था, दो अंक नहीं था इस तरह से, छब्बीस सौ अठारह सौ, ठीक है, एक ही दिया गया था, ठीक है, लेकिन यहाँ दो बार दे दिए दे दिया गया है। चलिए, तो अब बोला ए बी क्या है का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो इसको पाँच एक्स मान लीजिए और इसको तीन एक्स मान लीजिए, फाइव एक्स और थ्री एक्स। तो फाइव एक्स इसको बटा में लिख सकते हैं थ्री एक्स, थोड़ा हम लंबा करते हैं आप लोगों को समझने के लिए, ठीक है। तो बचत को घटा देंगे तो आय आ जाएगा हमारा, तो छब्बीस सौ इसमें घटा दीजिए और इसमें अठारह सौ घटा दीजिए, ठीक है। और बोल रहा है कि खर्च, उनके खर्च का अनुपात नौ अनुपात पाँच है। अब यहाँ आप क्या कीजिए, नौ बटा पाँच लिख दीजिए, ठीक है, नौ अनुपात पाँच को हम इस तरह भी लिख सकते हैं। अब देखिए इसको गुना कर दीजिए, ये तिरछा गुना होता है, ठीक है, इस तरह से गुना होता है, तो पाँच पच्चे पच्चीस एक्स माइनस छब्बीस पच्चे कितना हो जाएगा, छब्बीस सौ पच्चे तेरह हजार हो जाएगा, ठीक है। और इधर देखिए गुना के नौ को तीन से नौ तीन सत्ताईस एक्स और माइनस अठारह नौ कितना हो जाएगा बताइए, तो ये हो जाएगा एक सौ बासठ, एक सोलह हजार, सोलह हजार दो सौ हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कीजिए, ये पच्चीस चला जाएगा उधर, ठीक है, तो सत्ताईस में पच्चीस को घटा देंगे तो दो एक्स आ जाएगा, ठीक है, टू एक्स, और ये जो है हमारा ये इधर चला जाएगा तो सोलह हज़ार दो सौ में तेरह हज़ार घट जाएगा तो कितना आ जाएगा, तीन हज़ार दो सौ आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक तो सभी को समझ में आ गई होगी दोस्तों। अब देखिए आगे देखते हैं। अब इसको कीजिए, ये काट दीजिए दोस्तों दो से, तो बत्तीस सौ को काटे तो सोलह सौ आ गया, एक्स बराबर हमारा आ गया सोलह सौ, ठीक है। मैं धीरे धीरे समझा रहा हूँ दोस्तों कि सारे लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गई। अब बोल रहा है कि उनकी आय कितनी है? तो देखिए ए बी की आय का अनुपात, ठीक है, और यहाँ बोल रहा है कि उनकी आय कितनी है, यही तो बोल रहा है आय कितनी है, तो ये पाँच एक्स और थ्री एक्स है। अब पाँच एक्स वही कीजिए, अब देखिए एक मिनट यहाँ लिख देते हैं पाँच एक्स, हम शॉर्ट में कर देते हैं दोस्तों पाँच एक्स, तो पाँच गुने सोलह सौ, एक्स का मान सोलह सौ है ना दोस्तों, ठीक है सोलह सौ है, और थ्री एक्स, अब थ्री एक्स है तो थ्री गुने सोलह सौ, हम इसको यहाँ पर नहीं लिखे दोस्तों, यहाँ फिर देखने में दिक्कत होगा, इसलिए यहीं पर मैं बता दे रहा हूँ कि पाँच एक्स तो पाँच लिख दिए और एक्स का मान सोलह सौ था तो यहाँ सोलह सौ लिख दिए, थ्री एक्स तो तीन लिख दिए और एक्स का मान सोलह सौ था तो सोलह सौ लिख दिए। अब हमारा कितना जगह यहाँ लिख दे रहे हैं, तो सोलह पच्चीस अस्सी, आठ हज़ार और ये सोलह तिया अड़तालीस, चार हज़ार आठ सौ, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आठ हज़ार और चार हज़ार आठ सौ, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, तो डी नंबर हो जाएगा दोस्तों। चलिए मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई होगी दोस्तों, सिंपल सा है दोस्तों, अगर आप लोग पूरा मेरा वीडियो देख रहे होंगे तो किन्हीं को दिक्कत नहीं होगी। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं और पांचवें प्रश्न को देखते हैं। देखिए पांचवा प्रश्न दोस्तों, अब सिक्का वाला, सिक्का वाला तो प्रश्न जो है हमेशा एग्जाम में आता है दोस्तों। अरे आप लोग सारे लोग अब बनाने भी लगे होंगे, मुझे उम्मीद है कि जो भी मेरा वीडियो देख रहे होंगे उन लोग सारे लोग बना रहे होंगे, और जो पहले जानते हैं वो तो बहुत अच्छी बात है। बोला एक, एक थैली में बीस रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये के नोट तीन चार पाँच के अनुपात में है, इनका कुल मूल्य एक सौ अस्सी रुपया है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है? ठीक है, अब देखिए थोड़ा क्लियर कर लेते हैं इसको, हमेशा लेट हो जाता है दोस्तों, टाइपिंग खुद करता हूँ, ठीक है, और वीडियो भी खुद बनाता हूँ, सारा एडिटिंग वगैरह सारा कुछ खुद ही करता हूँ, तो अकेले दिन भर लगा रहता हूँ दोस्तों, दो टाइम वीडियो बनाता हूँ, दिन भर लगा रहता हूँ। चलिए, लेकिन आप लोग का सपोर्ट है तो अच्छा लगता है काम करने में। चलिए आप लोग सपोर्ट बनाए रखें, ठीक है। तो चलिए कुछ नहीं है, सिंपल है दोस्तों, आप लोग सभी को इस प्रश्न को बनाए हैं। चलिए तो अब देखिए, एक थैली में बीस रुपये, बीस रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये, ठीक है, बीस रुपये, दस रुपये और पाँच रुपये के तीन चार पाँच के अनुपात में है। नोट जो है सो ये बीस वाला तीन ठो है, ये नोट या संख्या लिखिए, ठीक है, दोनों जो लिखे तीन और ये चार और ये पाँच के अनुपात में है, ठीक है। अब इसको क्या कीजिए, इसको गुना कर दीजिए, गुना नहीं सॉरी, पाँच रुपये, दस रुपये और बीस रुपये, हाँ ये बीस रुपया, ये पाँच रुपया दोस्तों, तो बीस रुपया तीन ठो नोट है, कितना हो जाएगा साठ रुपया।
दस रुपये का चार नोट है, ये कितना हो जाएगा? चालीस रुपया। और ये पाँच रुपया का पाँच है तो पच्चीस रुपया हो गया। यहाँ तक तो आप लोग को सभी को समझ में आ गई। अब देखिए दोस्तों, यहाँ कुछ टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है हमसे, इसके लिए सॉरी। ये एक सौ अस्सी रुपया नहीं है दोस्तों, यहाँ एक सौ अस्सी रुपया नहीं होगा, ये दो हज़ार रुपया होगा, ठीक है। और ये पचास पैसे नहीं, ये पाँच रुपया होगा दोस्तों, ठीक है, ये पाँच रुपया होगा। देखिए टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया दोस्तों, इसके लिए सॉरी। चलिए ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ये कितना हो गया, इसको जोड़ दीजिए आप, बराबर दो हज़ार रुपया है, ठीक है। बहुत मिस्टेक करता हूँ दोस्तों, बात है अकेले सारा काम करता हूँ इसलिए मिस्टेक करता हूँ ज़्यादा। साठ और चालीस, ये एक सौ, एक सौ और पच्चीस, एक सौ पच्चीस हो गया, बर एक्स, ठीक है, बराबर दो हज़ार रुपये, ठीक है। अब इसको काट दीजिए, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस अठे दो सौ, ठीक है, और फिर काट दीजिए पाँच से, तो सोलह पच्चीस अस्सी, तो एक्स बराबर हमारा कितना आ गया, तो सोलह। अब बोल रहा है यहाँ पाँच रुपया था दोस्तों, कि पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो देखिए तो पाँच है, तो पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या बराबर पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या बराबर तो कितना हो जाएगा, पाँच गुने सोलह, तो सोलह पच्चे अस्सी हो जाएगा दोस्तों। आंसर ये अस्सी है भी नहीं, ये इसका सही आंसर यहाँ काट दे रहे हैं दोस्तों, सही आंसर अस्सी हो जाएगा, ठीक है। बात है दोस्तों मैं अकेले सारा काम करता हूँ इसलिए थोड़ा मिस्टेक हो जाता है दोस्तों, इसके लिए सॉरी, ठीक है। चलिए आप लोग वीडियो पर बने रहे लेकिन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सही आंसर क्या हो गया दोस्तों, तो अस्सी। तो पाँच रुपये के सिक्के पूछे पूछा था, ठीक है, तो एक्स बराबर सोलह, तो यहाँ एक्स मानना था हमको, ठीक है, तो सोलह पच्चे अस्सी। चलिए मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई होगी दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और छठे प्रश्न को देखते हैं। छठा प्रश्न आपका, एक आदमी तथा उसके पुत्र की आयु का अनुपात चार अनुपात एक है तथा उनकी आयु का गुणनफल एक सौ छियानवे है, पाँच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? ठीक है, सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों। चलिए देखिए दोस्तों क्या है, चार और एक के अनुपात में है, तब इसको ऐसा कीजिए और बोल रहा है देखिए ध्यान दीजिएगा, उनकी आयु का गुणनफल एक सौ छियानवे है, तो चार एक्स गुने एक एक्स, ठीक है, बराबर एक सौ छियानवे। इतना तो आप लोग को समझ में आ गया। अब ये चार एक्स को एक एक्स से गुना करेंगे तो चार एक्स स्क्वायर आ जाएगा बराबर एक सौ छियानवे।
ठीक है, यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गई। अब चार से काट दीजिए इसको, कितना आएगा, चार चौक सोलह और चार नौ छत्तीस, तो एक्स स्क्वायर बराबर उनचास। अब एक्स उनचास है इधर, तो हम स्क्वायर हटाएंगे, इधर जाएगा तो ये रूट आ जाएगा। अब एक इसका हम जब वर्गमूल ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। एक्स बराबर कितना आ गया, तो सात आ गया। इतना आप लोग को समझ में आ गई। अब बोल रहा है पाँच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, पाँच वर्ष बाद। अब हमको निकाल देना है चार एक्स और एक एक्स पर, ठीक है, तो चार एक्स अनुपात एक एक्स, ठीक है, एक एक्स में एक ही लिखाता है, मैं एक लिख दे रहा हूं आप लोग को समझने के लिए, ठीक है। चलिए, तो चार और एक्स का मान सात, और बोल रहा है कि पाँच वर्ष बाद, तो इसमें इसमें भी पाँच जुड़ जाएगा, ठीक है, और इसमें है देखिए एक्स बराबर सात प्लस पाँच, इतना ही होगा। अब कितना हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच तैंतीस, और ये हो गया सात पाँच बारह, ठीक है। अब इसको काटिए, तीन चौके बारह और ग्यारह तिया तैंतीस, तो सही आंसर क्या आ गया दोस्तों, ग्यारह अनुपात चार। देखिए सी नंबर में है ग्यारह अनुपात चार। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगले प्रश्न को देखते हैं। एक मिनट थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं दोस्तों। अब।